Phone with no heating issues, ऐसे कौन से फ़ोन्स हैं जिसमें आपको हीटिंग इशू बिल्कुल भी देखने को नहीं मिलेगा। आज के वीडियो में पूरा कंप्लीट बात करने वाला हूँ। अगर आपका फ़ोन हीट भी होता है तो अगर आप फ़ोन ढूंढ आपको लेना नहीं चाहते, आपको वही फ़ोन को फिक्स करना है परमानेंटली, तो क्या क्या स्टेप्स आपको फॉलो करना है आज के इस वीडियो में बताऊंगा। इस वीडियो को एंड तक देखते रहिए, काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग ये वीडियो होने वाला है। तो चलिए वीडियो को जल्दी से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि फ़ोन हीट क्यों होता है। जैसे कि आपको पता है, फ़ोन अगर हम इसे हैवी यूज़ कर लेते हैं या फिर फ़ोन में बैटरी कम है और चार्जिंग में लगा के हम गेम प्ले कर रहे हैं या फिर फ़ोन चला रहे हैं, तो इससे फ़ोन काफ़ी ज़्यादा हीट होता है और यही सबसे मेन रीज़न है। अगर आप कोई भी नया फ़ोन लेते हैं, ऐसा कोई कंपनी नहीं बोलते कि हमारा फ़ोन हीट नहीं होता, लेकिन ऐसा क्यों होता है? जैसे कि आपको पता है, हम बहुत सारे एप्लीकेशन यूज़ करते रहता रहता तो वह है बीस या तीस एम बी का जब डाउनलोड करते हैं, लेकिन अभी जैसे कि आप कोई एप्लीकेशन डाउनलोड किया हो, फॉर एग्जांपल कोई सा भी, मैं यूट्यूब डाउनलोड किया ट्वेंटी एम बी का रहता है, ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फाइव का, और अभी मैं उसे सेटिंग्स में जाके ओपन करके देखूंगा तो वो two hundred thirty four M B का रहता है। अगर आपको यकीन नहीं होता तो आप सेटिंग्स में जाके चेक कर लीजिए, और ये सब बैकग्राउंड में चलता रहता है। हम काफ़ी ज़्यादा ऑन करते हैं और छोड़ देते हैं और वो बैकग्राउंड में चलते रहता है, तो इससे फ़ोन हीट होता है कि ओवरलोड होने लगता है। ओके, ओवरलोड नहीं कह सकते, लेकिन हाँ ज़्यादा बैटरी यूज़ करने लगता है, इसलिए ये हीट होता है। तो आपको मैं सिंपल बता रहा हूँ इसका सबसे बेस्ट तरीका क्या है। आप जब भी कोई भी गेम खेलते हैं तो पहला तो ये, अब अगर चार्जिंग में लगा के खेल भी रहे हैं तो आप अपना बैक कवर निकाल दीजिए, इससे जो हीट है वो अच्छे से और बाहर निकलेगा completely, जिससे वो फ़ोन आपका ठंडा रहेगा। और कई बार ऐसा भी रहता है कि जिनका फ़ोन मेटल का रहता है उनको हीट काफ़ी ज़्यादा महसूस होता है। सिंपल बात है, मेटल है, आपको हीट का पता चलेगा अगर वो थोड़ा सा भी होगा तो। अगर ये प्लास्टिक के में रहता है तो प्लास्टिक में आपको पता नहीं चलता, लेकिन जो मेटल रहता है उसमें कुछ ज़्यादा ही पता चलता है। तो मेटल के में अगर ज़्यादा गर्म हो रहा है तो डरने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि मेटल के कारण ही वो आपको पता चला। अगर वो फाइबर का रहता तो उतना खास आपको पता नहीं चलता। अगर फिर भी आपका फ़ोन हीट होता है बहुत ज़्यादा तो आपको क्या करना है, बैकग्राउंड में जो भी ऐप चल रहा है सबको बंद कर दीजिए। ओके, और कभी चार्जिंग में लगा के मत खेलिए, और अगर चार्जिंग में लगा के खेल भी रहे हैं तो बैक कवर रिमूव कर दीजिए। ओके, और अगर आप एकदम प्रॉपर गेमर है और आप थोड़ा बहुत भी इन्वेस्ट कर सकते हैं तो मैं आपको एक गैजेट रिकमेंड करूंगा। ये है गैजेट, इसका नाम है B L E S S B E phone radiator holder, यानी एक तरीके से मोबाइल का कूलर है जिसे आप सिंपल लगा सकते हैं और ईजिली यूज़ कर सकते हैं। लेकिन इसका एक डीमेरिट ये है कि आपको इसे हर टाइम चार्जिंग से लगाए रखना पड़ेगा, उस कूलर को, फ़ोन को नहीं, कूलर को, और वो उस एरिया को ठंडा करेगा। और ये वर्क करता है, काफ़ी हद तक ये वर्क करता है, यानी 80 टू 85% वर्क करता है और आपके फ़ोन को कूल रखता है। तो आप इसे भी यूज़ कर सकते हैं, काफ़ी अच्छा ऑप्शन है। और ओवरऑल बात करूँ, इसके कुछ अल्टरनेटिव्स हैं। आपको ऐसा फ़ोन परचेस करना है जिसमें लिक्विड कूलिंग हो। लिक्विड कूलिंग मतलब क्या होता है मैं आपको सिंपल बता दे रहा हूँ। ये फ्लैगशिप फ़ोन्स में मिलता है जो कि महंगे आते हैं, लेकिन एक सस्ता फ़ोन है जिसमें मिलता है। वो कौन सा फ़ोन है मैं बताऊंगा, पहले इसको मैं बता दे रहा हूँ आखिर लिक्विड कूलिंग है क्या। लिक्विड कूलिंग है उसमें सिंपल होता क्या है, वो कॉपर थर्मल हीट पाइप के थ्रू जितने भी हीट है वो सबको बाहर निकाल देता है, यानी वो गर्म नहीं होने देता मेन सीपीयू को, जिससे जो आपका चिप है वो काफ़ी अच्छा वर्क करता है। यानी सिंपल बताऊं तो आपका जो मेन चिप है उसे गर्म नहीं होने देता, जिससे आपका जो मोबाइल है वो हैंग भी नहीं होता और बिना किसी दिक्कत के प्रॉपर वर्क करता है। जैसे कि आपको एक्सपीरियंस हुआ होगा कि जब भी आपका फ़ोन हीट होता है तो वो काफ़ी हैंग होना स्टार्ट हो जाता है। क्यों? क्योंकि वो फंक्शन ठीक से नहीं कर पाता, उसमें चिप में लोड ज़्यादा पड़ने लग जाता है। तो आपको सिंपल करना क्या है इस केस में, आपको अपने फ़ोन को बंद करके रख लेना। और काफ़ी लोग डर जाते हैं, डरना नहीं है क्योंकि फ़ोन में खुद का एक सेंसर रहता है जो कि फ़ोन एकदम हीट हो जाता है तो अपने आप फ़ोन को रीस्टार्ट कर देता है, यानी बंद करके ऑन कर देता है और आपको मैसेज फ्लैश हो जाएगा phone temperature is too high करके। ओके, सो आपको सिंपल करना क्या है, यही सब चीज़ आप स्टेप फॉलो करेंगे, बैकग्राउंड से निकाल लीजिए और क्लीनर व्लीनर यूज़ करने की कोई ज़रूरत नहीं। दुनिया भर के एप्लीकेशन पड़े हुए हैं प्ले स्टोर में जो बोलते हैं कि फ़ोन कूल करें, कुछ नहीं होता, वो सिर्फ आपके बैकग्राउंड डाटा क्लियर कर देते हैं, बाकी उससे कुछ नहीं होता। आप नॉर्मल उसे क्लियर कर सकते हैं और जितने भी बैकग्राउंड में डाटा है वो सबको आप रिस्ट्रिक्ट कर लीजिए, यानी जितना जो परमिशन लेते हैं उसे आप बंद कर दीजिए ताकि वो ज़्यादा बैटरी ना खाए, प्लस बैकग्राउंड में ना चले। और हो सके तो एक फ्रीज़र करके ऐप भी कई सारे फ़ोन्स में रहता है, आप उसे यूज़ करिए जो हर फ़ोन को फोर्स स्टॉप कर देता है, यानी जो भी आपका फ़ोन यूज़ नहीं है, जो फोकट के आपको पॉपअप या फिर नोटिफिकेशन देते रहता है, उसको आप उस फ्रीज़र में डाल देंगे तो उस वो फ़ोन, वो जो ऐप है वो फ्रीज हो जाएगा और बैकग्राउंड में नहीं चलेगा, जिससे आपका फ़ोन हीट नहीं होगा। ओके, सो ये भी तरीका है। और ओवरऑल बात करूँ वो कौन सा फ़ोन है जो लिक्विड कूलिंग के साथ आता है, तो वो है Poco F1, 845 के साथ आता है और लिक्विड कूलिंग का फीचर मिलता है इसमें। और ये फ्लैगशिप किलर फ़ोन है और अभी भी काफ़ी सारे फ़ोन्स आ रहे हैं जो लिक्विड कूलिंग दे रहे हैं, लेकिन मेरे को Poco F1 अभी भी अच्छा लगता है गेमिंग के मामले में। तो अगर आपको फिर भी हीटिंग का प्रॉब्लम आता है तो आप कूलर, ये Gaming Cooler भी यूज़ कर सकते हैं, काफ़ी अच्छा ऑप्शन है ये आपके लिए भी। तो इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आप तो इस तरीके से आप अपने फ़ोन का जो Heating Problem है उसको परमानेंटली फिक्स कर सकते हैं, प्लस आप अच्छा फ़ोन भी परचेज कर सकते हैं जो कि Poco F1 है, इसमें Heating Problem नहीं आता। और ये सब स्टेप्स को फॉलो करिए तो आपके फ़ोन में बिल्कुल भी Heating Problem नहीं आएगा। तो ये था एकदम शॉर्ट एंड सिंपल वीडियो। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा मेक श्योर आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए। कुछ भी डाउट है कमेंट करिए, आपको तुरंत रिप्लाई मिलेगा। Thanks for watching, I am Aashirwad Gopal and I am signing off. और भी वीडियोस देखो और INSTAGRAM में फॉलो कर लो।